Hey guys, welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. Friends, आज मैं आप सभी के साथ क्रीम को बीट करने वाले electric beater को लेकर के एक बहुत ही स्पेशल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आई हूँ। क्योंकि फ्रेंड्स, बहुत से जो बिगिनर्स होते हैं, जो केक बेक करना अभी अभी सीख ही रहे हैं, जो स्टूडेंट्स होते हैं, उन्हें ये नहीं पता होता कि क्रीम को परफेक्ट तरीके से किस चीज़ से विप किया जाता है। क्या उसे हैंड whisker से विप किया जाता है, Spoon से, फॉक से, mixer से या फिर electric beater से। अभी हाल ही में कुछ दिनों से मेरे कमेंट सेक्शन में भी लगातार कुछ व्यूअर्स यही क्वेश्चन मुझसे बार-बार पूछ रहे थे कि मैम क्रीम को बीट करने के लिए कौन सा ऑप्शन बेस्ट है। तो बस उन्हीं सभी की प्रॉब्लम्स को देखते हुए आज मैं ये स्पेशल वीडियो आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि क्रीम को विप करने के लिए कौन सा ऑप्शन बेस्ट है। साथ ही बताऊंगी कि अगर आप beater भी लेना चाहते हैं तो वो कितने वाट का होना चाहिए, उसमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए ताकि हमारी जो क्रीम है वो ओवर विप भी ना हो और साथ ही काम करते समय वो मेल्ट भी ना हो। आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप electric beater लेने की सोच रहे हैं तो आपको किन बातों का ध्यान देना है, electric beater लाने के बाद उसे कैसे ऑपरेट करना है, उससे किस तरीके से परफेक्ट whipped cream तैयार करनी है ताकि वो आपके काम करते समय भी बिल्कुल भी मेल्ट ना हो। तो फ्रेंड्स, मेरी रिक्वेस्ट है आप मेरे इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आप सभी के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और बहुत ही यूजफुल होने वाला है। साथ ही ये भी कहूँगी कि अगर ऐसी ही प्रॉब्लम्स आपको केक बेकिंग या केक की क्रीम से रिलेटेड कोई और भी आती हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में लिख करके पूछ सकते हैं। अगर आपकी प्रॉब्लम जेन्युइन हुई तो मैं ज़रूर उसके ऊपर एक वीडियो लेकर के आऊँगी, नहीं तो आपको कमेंट सेक्शन में ही आपके आंसर दूंगी और नहीं तो स्टोरीज में पोस्ट करके आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगी। तो गाइस, वीडियो पसंद आए तो इसे जरूर लाइक शेयर कीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो गाइस, जो हमारे पास सबसे कॉमन ऑप्शन होता है हमारी क्रीम को विप करने के लिए वो होते हैं ये हैंड whisker. ये आपको डिफरेंट साइजेस में मार्केट में मिल जाएंगे 40 से 50 रुपीज़ के बीच। इससे आप आराम से क्रीम विप तो कर सकते हैं, क्रीम विप भी हो जाएगी और उसका वॉल्यूम भी बढ़ेगा, लेकिन कोई गारंटी नहीं है फ्रेंड्स कि वो परफेक्ट स्टिफ पिक्स आने तक विप हो, और साथ ही अगर हो भी जाए तो काम करते समय शायद वो मेल्ट हो जाए क्योंकि वो अंदर से प्रॉपर एयरी नहीं हुई होती है। तो कभी कदार के लिए तो ये ऑप्शन ठीक है, लेकिन अगर आप बेकरी जैसी डेकोरेशन करना चाहते हैं अपने केक पर तो उसके लिए ऑप्शन ठीक नहीं रहेगा। ऐसे ही हमारे पास दूसरा ऑप्शन होता है ये Spoon और फॉर्क। इनसे भी क्रीम विप हो जाएगी, उसका वॉल्यूम भी बढ़ जाएगा और उसमें पीक्स भी आ जाएंगी, पर इसकी भी फ्रेंड्स कोई गारंटी नहीं है। हो सकता है काम करने के दौरान ही क्रीम मेल्ट होने लगे क्योंकि वो अंदर से ठीक से विप ना हुई हो। तो आप चाहें कभी कदार के लिए तो ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं अगर आप घर के लोगों के लिए केक बनाना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा फैंसी डेकोरेशन भी नहीं करना चाहते हैं, तब तो ये ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप परफेक्ट बेकरी स्टाइल केक की डेकोरेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक अच्छी ब्रांड का, अच्छे वॉट का electric beater लेना होगा। तो गाइज, मेरे पास ये प्रेस्टीज ब्रांड का हैंड मिक्सर है जिसे electric beater भी कहते हैं, आप देख सकते हैं। और इससे काफ़ी सारे काम हो सकते हैं, जैसे कि इससे विस्क किया जा सकता है, इससे बीट किया जा सकता है, ब्लेंड किया जा सकता है और किसी भी चीज़ को अच्छे से मिक्स किया जा सकता है।
और इसकी कॉस्ट फ्रेंड्स लगभग 2000 होती है, लेकिन अगर आप ऑनलाइन परचेज करते हैं या किसी स्पेशल शॉप से कोई डिस्काउंट या कूपन पे लेते हैं तो आपको ये 1800 का मिल जाएगा। जनरली कोई भी electric beater आप लेंगे तो वो आपको 2000 से 2200 रुपये के बीच में मिल जाएगा। मुझे ये 1800 का मिला था। आप देख सकते हैं इसकी प्रॉपर प्रोसेस, प्रॉपर यूज़ करने का तरीका सब कुछ इसमें लिखा होता है। अब बात आती है फ्रेंड्स कितने वॉट का हमें लेना चाहिए। तो मेरा ये electric beater 300 वॉट का है और इसके साथ एक साल की गारंटी आई थी जिसका समय पूरा हो चुका है। तो मार्केट में बहुत सारी ब्रांड्स के electric beater आते हैं फ्रेंड्स, आप जो चाहें अपने बजट के हिसाब से ले सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा उसके वॉट या तो 300 हो या फिर 300 से ज़्यादा ही हो, उससे कम ना हो। मार्केट में प्रेस्टीज के आते हैं, बजाज के आते हैं, क्रोमा के आते हैं, फिलिप्स के आते हैं, साथ ही किचन एड के भी आते हैं। किचन एड के थोड़े से प्रोडक्ट महंगे होते हैं, तो आप चाहें तो उसे ना लेकर के इस तरीके से सस्ते ब्रांड भी ले सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट देते हैं। जब आप इसकी पैकिंग खोलेंगे तो इस तरीके से आपको ये चार हुक्स मिलेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ एक एक करके। इस तरीके से देखिए, ये दो हुक्स तो फ्रेंड्स हमारे beater होते हैं जिससे हम क्रीम को बीट करते हैं, किसी भी चीज़ को मिक्स करते हैं। इस तरीके से इसमें दो ब्लेड्स होते हैं जो आपस में ट्विस्टेड होते हैं। नीचे ये हुक्स होते हैं, टीथ होते हैं जिससे कि electric beater के अंदर इंसर्ट किए जाते हैं। और ऐसे ही ये दो कर्व्ड हुक भी आते हैं जिससे कि आटा गूंदने में हेल्प होती है। मैंने तो कभी इसे यूज़ नहीं किया है फ्रेंड्स, क्योंकि जितना स्लो ये आटा गूंदता है उससे ज़्यादा तेज़ तो हम अपने हाथों से गूंद सकते हैं। साथ ही बहुत ज़्यादा टाइम लगता है जिसकी वजह से मोटर पे बहुत इफेक्ट होता है और हमारा जो electric beater है उसके ख़राब होने के चांसेस होते हैं। तो मैं तो आपको सजेस्ट करूँगी कि इसे आप यूज़ ना ही करें, इसे साइड में ही रख दें जैसे मैंने रखा हुआ है। तो ये तो बात हो गई जो हुक्स इसके साथ आते हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये मशीन यानी कि electric beater कैसा दिखता है, कैसे काम किया जाता है और ये हुक्स उसमें कैसे लगाए जाते हैं। तो इसे सबसे पहले हम खोल लेते हैं। इस तरीके की ये पैकिंग में आता है, देख सकते हैं आप, पर्पल और वाइट कलर का मुझे मिला है। हो सकता है इसके मार्केट में और भी कलर्स आते हों। इसके अंदर एक वायर इसी के संग कनेक्टेड आती है, आप देख सकते हैं काफ़ी लंबी वायर है, लगभग डेढ़ मीटर की होगी। थ्री पिन उसमें प्लग है, तो आप इसे अपने इलेक्ट्रिक सप्लाई वाले पॉइंट पर लगा सकते हैं। मैं इसके वायर को खोल देती हूँ थोड़ा। इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने देखिए वायर को अपने प्लग में लगा दिया है। इसको हाथ में लेना भी काफ़ी हैंडी है, देख सकते हैं आप। इसके नीचे की साइड में देखिए दो टीथ होते हैं जिसके अंदर हम ये हुक्स इंसर्ट कर सकते हैं। इसके नीचे की साइड एक स्लिप भी लगी हुई है जिसमें इसकी मोटर के बारे में और इसके वाट के बारे में बताया है और ये भी लिखा हुआ है कि अगर आपके पास ये सील टूटी हुई हो तो आप इसे ना लें, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब मैं आपको इसकी स्पीड्स के बारे में बताती हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर की साइड में यहाँ पर वन, टू और थ्री लिखा हुआ है। इसके अंदर तीन स्पीड होती है। वन नंबर पर सबसे स्लो चलता है, टू पर उससे तेज और तीन पर सबसे तेज चलता है। बहुत सी ब्रांड्स में फ्रेंड्स ये बटन छः नंबर तक की स्पीड के होते हैं। उसी के साथ यहाँ पर एक ऑफ का बटन है जिससे कि ये मशीन बंद हो जाती है और एक इजेक्ट का बटन है जिसको दबाने से ये हुक्स जो है वो बाहर निकल आते हैं। तो इस तरीके से हमारा ये प्रेस्टीज ब्रांड का electric beater होता है। काफ़ी देखने में सुंदर भी है और हाथ में लेने से हैंडी भी होता है। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसमें ये हुक्स किस तरीके से सेट किए जाते हैं।
वैसे तो ज़रूरत नहीं है, पर मैं पहले आपको ये आटा गूंदने वाले हुक्स लगा करके दिखाती हूँ। इस तरीके से आपको इसके अंदर इसे डालना है और जो दांते इसमें लगे हुए हैं जिस पोजीशन पे आपको वैसे ही इसको पुश करना है। इस तरीके से एक आवाज़ आएगी जिससे पता लग जाएगा ये फिट हो जाते हैं। ऐसे ही दूसरे वाले को भी मैं डाल देती हूँ। आप चाहें तो फ्रेंड्स इसे एक भी यूज़ कर सकते हैं, पर अगर ज़्यादा जल्दी काम करना चाहते हैं तो आपको दो ही इसके ये यूज़ करने होंगे। तो इस तरीके से ये मशीन चलती है और इससे आप चाहें तो आटा गूंद सकते हैं, पर मैं तो सजेस्ट करूँगी कि इसे यूज़ ना करें, इससे मोटर ख़राब हो सकती है। निकालने के लिए आप इसको ऑफ करके इसका इजेक्ट बटन दबा दीजिएगा, इससे आराम से ये बाहर आ जाएंगे। अब मैं आपको बताती हूँ ये जो ब्लेड्स दूसरे वाले हैं जिससे हमारी क्रीम विप होती है उनको कैसे फिट करते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से फ्रेंड्स जो इसके टीथ दिए हुए हैं उसके अंदर हम ये इंसर्ट कर देंगे, जहाँ पर इसके मार्क्स दिए हुए हैं वहाँ तक, और ये हमारा देखिए फिट हो जाता है। अब मैं आपको इसे ऑन करके दिखाती हूँ। पहले मैं आपको इसकी नंबर वन स्पीड दिखाती हूँ। ये देखिए अभी ये धीमी स्पीड पे चल रहा है। टू पे करने पर ये थोड़ा और तेज हो जाएगा इस तरीके से, और थ्री पर करने पर ये बिल्कुल फुल स्पीड में चलेगा। ये देखिए ऑफ करने पर ये बिल्कुल पूरी तरीके से बंद हो जाएगा। और जब आपका काम हो जाए, आपको इस ब्लेड्स को बाहर निकालना हो, तब आप इजेक्ट की तरफ इसे पुश कर दीजिएगा, ये दोनों प्लेट्स बाहर आ जाएंगे इस तरीके से। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको बताती हूँ कि क्रीम को विप करने के लिए बेस्ट ऑप्शन क्या होता है। फ्रेंड्स मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, क्रीम को विप करने के लिए अगर हमें कोई परफेक्ट चीज़ चाहिए तो वो होते हैं ये electric beater. इनसे बहुत ही बढ़िया से काम होता है, क्रीम बिल्कुल भी काम करने के दौरान भी, काम करने के बाद भी मेल्ट नहीं होती है। आप जब भी electric beater लेने जाएं तो आप ध्यान रखें कि आपको 300 वाट से या तो ज़्यादा का लेना है या फिर 300 वाट तक का लेना है, उससे कम का बिल्कुल नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप उससे कम का लेंगे तो क्रीम आपकी विप अच्छे से नहीं होगी। आप काफ़ी देर तक अपनी beater को घुमाते रहेंगे, क्रीम का टेक्सचर भी ख़राब हो जाएगा और वो काम करने के समय मेल्ट भी होने लगती है। तो मैं तो कहूँगी कि क्रीम को विप करने का जो प्रॉपर सॉल्यूशन है वो होता है एक अच्छी ब्रांड का 300 वाट का electric beater. आप मार्केट में जा कर के अपने बजट के हिसाब से कोई भी electric beater ले सकते हैं, बस वो 300 वाट का होना चाहिए। आप चाहें तो 300 वाट से ज़्यादा यानी कि 450, 650 या 1000 वाट का भी electric beater ले सकते हैं। फ्रेंड्स यकीन मानिए क्रीम से रिलेटेड आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो आपकी एक अच्छे electric beater को लेने से लगभग 99% तो यूं ही ख़त्म हो जाएंगी, यानी कि आपकी क्रीम मेल्ट भी नहीं होगी, विप करते समय उसका वॉल्यूम भी बढ़ेगा, काम करने के दौरान भी ना तो वो मेल्ट होगी, आप उसे ऐसे भी छोड़ देंगे तब भी वो मेल्ट नहीं होगी। कुल मिला के देखें तो क्रीम को विप करने के लिए जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो होते हैं ये electric beater. क्योंकि कई बार गाइस क्या होता है, लोग क्रीम के बारे में पूछते हैं कि आप किस ब्रांड की क्रीम यूज़ करते हैं, कौन सी ब्रांड की क्रीम अच्छी है। सभी ब्रांड की क्रीम जो है वो अच्छी होती है, बस प्रॉब्लम आती है हमारे electric beater में। अगर आपका electric beater 300 वाट से कम है तो आप कितनी भी बढ़िया क्रीम ले आइए वो मेल्ट होगी ही होगी। तो आपको क्या करना है, आपको जो भी electric beater लेना है वो 300 वाट या फिर उससे ज़्यादा का ही लेना है, उससे कम का तो बिल्कुल भी नहीं लेना है।
तो ये तो बात हो गई फ्रेंड्स electric beater की कि हमें कितने वाट का लेना चाहिए। अपने बजट को देखते हुए आप किसी भी ब्रांड का मार्केट में जाकर के इसे ले सकते हैं। चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ इससे अपनी क्रीम को व्हिप करके। तो मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है और इसके अंदर मैं अब डाल रही हूँ Whipping Cream. ये मैं रिच कंपनी की Whipping Cream यूज़ कर रही हूँ। बहुत से मेरे व्यूअर्स ये भी पूछते हैं कि आप क्रीम कौन सी यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं हमेशा ये रिच कंपनी की प्रीमियम ब्रांड यूज़ करती हूँ। ये वन नाइन्टी रुपीज़ की मुझे मिलती है जहाँ पर मैं रहती हूँ, लेकिन इसका टेस्ट वाकई बहुत टेस्टी आता है और कोई भी शिकायत नहीं आती है। तो जब भी आपको क्रीम व्हिप करनी हो फ्रेंड्स, आपको इस तरीके से चिल्ड क्रीम लेनी है। उसमें आइस क्रिस्टल्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, यानी कि उसके अंदर बर्फ़ नहीं होनी चाहिए। फ्रेंड्स ये जो Whipping Cream होती हैं ये नॉन डेयरी क्रीम होती हैं जिनके अंदर शुगर पहले से ही एडेड होता है, यानी कि ये मीठी होती है, तो आपको एक्स्ट्रा पिसी हुई चीनी डालने की इसमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैंने अपने हुक्स अपने beater में सेट कर लिए हैं। फ्रेंड्स एक ज़रूरी बात और है इसमें, जब भी आप क्रीम अपने मिक्सिंग बाउल में डालें और फिर electric beater से उसे व्हिप करें तो आपके ब्लेड्स क्रीम के अंदर लगभग आधे तक डूबे हुए होने चाहिए। इससे ज़्यादा डूबे नहीं होने चाहिए, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा ये डूबे हुए और आप अपनी क्रीम को व्हिप करेंगे तो ऊपर से तो क्रीम आपको लगेगी कि व्हिप हो गई है, लेकिन अंदर से वो पतली रहेगी। इससे कम भी क्रीम नहीं होनी चाहिए फ्रेंड्स, नहीं तो वो आपके आसपास छलकेगी और नहीं तो अच्छे से व्हिप नहीं होगी, क्योंकि ब्लेड्स जो है पूरी तरीके से घूम नहीं पाएंगे। तो इस बात का आपको स्पेशल ध्यान देना है, आपके beater के ब्लेड्स आधे क्रीम तक डूबे हुए होने चाहिए। और अब बारी आती है स्पीड की। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको नंबर वन स्पीड पर इसे ऑन करना है। कुछ लोग क्या करते हैं, अपनी क्रीम को हाई स्पीड पर ही स्टार्टिंग से ही व्हिप करना स्टार्ट कर देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। आपको क्रीम हमेशा नंबर वन यानी कि लोअर स्पीड से ही व्हिप करनी है। तो मैं इसे अभी दो मिनट के लिए ऐसे ही व्हिप करती हूँ इसी स्पीड पर। तो गाइस देखिए दो मिनट लगभग मुझे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं क्रीम की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक हुई है। मैं अभी आपको इसे बंद करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी पतली हमारी क्रीम थी और थोड़ी सी देखिए थिक हो गई है, इसके अंदर एयर भी आ गई है। इस तरीके से हमारी दो मिनट के अंदर देखिए क्रीम इतनी स्टेज पर आ जाती है। अब एक ज़रूरी बात आती है फ्रेंड्स, अगर आप एक ऐसी जगह काम कर रहे हैं जहाँ पर एसी नहीं है, गर्मी है, तब आपको इसमें कुछ चीज़ें ऐड करनी पड़ेंगी जो कि इसको स्टिफ पीक्स लाने तक हेल्प करें। तो उसके लिए आप ऐड कर सकते हैं इसमें सीएमसी पाउडर, जो कि सोडियम कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज होता है, बहुत ही बढ़िया स्टेबलाइजर होता है। नहीं तो आप इसमें दो चुटकी साइट्रिक एसिड भी ऐड कर सकते हैं। इसको डालने से क्रीम बहुत ही बढ़िया व्हिप होती है, इसका टेस्ट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। कुछ लोग सोचते हैं कि साइट्रिक एसिड डालने से क्रीम खट्टी हो जाती है, नहीं फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। मैं अभी आपको दिखाती हूँ डाल करके। देखिए मैंने दो पिंच इसके इसमें ऐड कर दिए हैं। लेकिन अगर आपके पास ये सीएमसी पाउडर या फिर साइट्रिक एसिड ना भी हो तब आप तीन से चार बूंद नींबू के रस की डाल सकते हैं। और ये चीज़ें डालने के बाद अब आपको स्पीड को नंबर दो पर करना है और दो नंबर की स्पीड पर इसे एक से दो मिनट तक ऐसे ही व्हिप करना है।
तो मुझे दो नंबर की स्पीड पर भी दो मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स और ये क्रीम जो है आप देख सकते हैं लेयर्स इसमें आ रहे हैं, क्रीम विप होने ही वाली है। बस इसी स्टेज पर आप इसे नंबर थ्री यानी कि फुल स्पीड पर कर दें, जिससे कि ये फटाफट से बढ़िया से विप हो जाएगी। और तीन नंबर की स्पीड कर कर लगभग आपको इसे एक मिनट और विप करना है और ये परफेक्ट whipped cream आपकी रेडी हो जाएगी। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स हमारी क्रीम एकदम परफेक्ट रेडी हो चुकी है। मुझे टोटल फाइव मिनट्स इसमें लगे और देखिए स्टिफ पीक्स हमारी क्रीम में आ गई है। बहुत ही बढ़िया ये रेडी हुई है। इस तरीके से क्रीम जब आप विप करेंगे और अपनी केक की डेकोरेशन करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। अब इन ब्लेड्स को निकालने के लिए मैं इजेक्ट मोड पर इसे डाल रही हूँ। देखिए आराम से ये हमारे ब्लेड्स बाहर आ गए हैं। क्रीम आप इसमें से निकाल लीजिए। देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया क्रीम विप हुई है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स अगर आप प्रॉपर अपनी क्रीम को विप्ड करना चाहते हैं तो एक अच्छी ब्रांड का, अच्छे वॉट का आपको electric beater लेना ही होगा। और फ्रेंड्स आपको फिर भी अगर चेक करना हो कि आपकी क्रीम अच्छे से विप हुई है या नहीं तो आप अपने बाउल को उल्टा करके देखिएगा। आपकी क्रीम गिरना तो क्या, वो जरा सी हिलेगी भी नहीं। ये देखिए, देख सकते हैं आप। तो हमारी कितनी बढ़िया देखिए electric beater की मदद से केवल पाँच मिनट में ये क्रीम रेडी हो गई है। अब आप इसे डायरेक्ट किसी भी cake decoration में यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो पाँच मिनट के लिए इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देगी। और इसमें आप अपनी पसंद के अनुसार कोई भी जेल कलर डाल सकते हैं, फ्लेवर भी डाल सकते हैं। क्रीम बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होगी, क्रीम का टेक्सचर भी ख़राब नहीं होगा। मैं अभी आपको इसको देखिए यूज़ करके दिखाती हूँ। इससे बहुत ही सुंदर डेकोरेशन होती है। तो आई होप गाइज मेरा ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। आप अगर beater लेने की सोच ही रहे हैं तो आपको इससे काफ़ी हेल्प हुई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे जरूर लाइक शेयर कीजिएगा। और अगर आपने मेरे चैनल taramadhu ki Rasoi को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं फिर मिलूंगी फ्रेंड्स आप सभी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.